Hey everyone, welcome to my channel. So आज के इस वीडियो में अपन तीन ऐसे mobile game के बारे में बात करने वाले हैं जो कि 2023 में काफ़ी ज़्यादा पॉपुलर हो सकते थे। इनमें से एक आधे गेम तो ऐसे भी थे जो काफ़ी हद तक पॉपुलर भी थे और इनमें से एक गेम ऐसा भी है जो कि अभी रिलीज़ भी नहीं हुआ था, जिसका सिर्फ बीटा टेस्ट वगैरह ही रिलीज़ हुआ था, बट वो गेम जो है बंद हो चुका है। और भैया क्या ही बोले, ये तीनों ही गेम जो है बैन नहीं हुआ, किसी तरह का एलिगेशन नहीं लगा, बल्कि ये बंद ही हो गए। कंपनी ने खुद से डिसाइड लिया है कि इन गेम को बंद कर देते हैं। वीडियो के अंत तक हमारे साथ बने रहे और जानते हैं क्यों बंद हो रहे हैं ये तीनों गेम। लिस्ट में नंबर वन पे जो गेम आता है वो है Apex legend mobile. Play store पे इसके 10 मिलियन डाउनलोड हो चुके हैं, पर फिर भी ये गेम जो है बंद होने वाला है। इसकी कंपनी रीस्पॉन एंटरटेनमेंट ने एक पोस्ट डालते हुए ये बताया है सभी प्लेयर को कि मई एक 2023 को 4 पीएम के अराउंड जो है गेम बंद हो जाएगा, गेम का सनसेट हो जाएगा, यानी कि गेम अब आप खेल नहीं पाओगे। और भैया आपको बता दें कि इस गेम को आए हुए अभी एक साल भी नहीं हुआ। 2022 में 17 मई को ये गेम जो है रिलीज़ हुआ था और अभी तक तो भाई एक साल भी नहीं हुआ, ये वन ईयर एनिवर्सरी भी इनका नहीं हुआ और ये गेम ने डिसीजन लिया है कि भैया ये गेम जो है बंद होने वाली है। इसका मेन रीज़न जो उन्होंने बताया है कि जो भी उनके डेवलपर और कंपनी ने जो एक्सपेक्ट किया था कि इस तरीके की हमारी परफॉर्मेंस रहेगी, वो सारी चीज़ें इनकी उम्मीद से भाई कम है, उतना नहीं हो पा रहा है। तो इसके वजह से वो लोग बता रहे हैं कि भाई सर्वर वगैरह को मेंटेन करना, गेम की हाई क्वालिटी और हाई कंट्रोल्स को मेंटेन करने में इन लोग को प्रॉब्लम हो रही है, उसके वजह से ये लोग जो है गेम को बंद कर रहे हैं। गेम को बैन होने की वजह से बहुत सारे प्लेयर सैड है, बट यहाँ पे रीस्पॉन एंटरटेनमेंट जो स्टूडियो है जिसने apex legend mobile को बनाया है, उस स्टूडियो को ऑन करती है ई ए। ई ए को तो भाई बहुत सारे बंदे जानते रहेंगे क्योंकि यहाँ इसने भाई पीसी और एक्स एक्सबॉक्स जैसे प्लेटफॉर्म, मोबाइल जैसे प्लेटफॉर्म पे बहुत सारे तगड़े तगड़े गेम दे रखे हैं। बट यहाँ पे जो है ई ए ने पोस्ट करते हुए ये कंफर्म करी है कि उन्हों वो लोग जो है रिफंड नहीं करने वाले। भैया गेम बंद हो रहा है तो वो लोग रिफंड नहीं करने वाले, क्योंकि जो भी प्लेयर गेम के अंदर जो है परचेज़ किए रहते हैं स्किन वगैरह जो है चैम्पियन परचेज़ करे रहेंगे और जो गन के स्किन वगैरह रॉयल पास जो भी आपने परचेज करी है गेम के अंदर, तो आपके लिए बहुत ही बैड न्यूज़ होने वाला है। क्योंकि गेम ने ऑफिशियली अनाउंस करी है, जो उनकी कंपनी है ये उन्होंने पोस्ट डालते हुए अनाउंस करी है कि वो लोग फ़िलहाल किसी को भी रिफंड नहीं करने वाले हैं।
मतलब कि भैया गेम में आपने जो भी चीज़ें खरीदी थी वो उसके पैसे आपको नहीं मिलने वाले। ये तो बेसिक सी बात है कि अगर गेम में आप कुछ भी खरीद रहे हो तो गेम आप खुद से छोड़ रहे हो तो आपको किसी तरीके का रिफंड नहीं मिलता। बट यहाँ पे गेम ही बैंड हो रही है तो इसकी बात थोड़ी सी अलग है। बट ये कंपनी ने जो है फ़िलहाल के लिए बोला है कि वो किसी तरीके के रिफंड नहीं देने वाले। बट आगे चल के अगर किसी तरीके का अपडेट आता है तो मैं इस चैनल पर ज़रूर से उस अपडेट को कवर करूँगा, आप लोग को बताऊँगा। इसके लिए आपको इस चैनल को सब्सक्राइब करना रहेगा और भैया सब्सक्राइब करने के बाद नोटिफिकेशन आइकन को जो है ऑल पे सेट कर लीजिएगा। लिस्ट में अगले नंबर पर जो गेम निकल के आता है वो है clash of Titan. ये फाइव वर्सेस फाइव मोबा गेम है और प्ले स्टोर पे इसकी जो है वन मिलियन प्लस डाउनलोड है। और ये गेम एक तरीके से ए ओ वी की कॉपी है, समझ लो कि वही गेम है बट इंडियन वर्जन है। और इस गेम को जो है डेवलपर ने छोड़ दिया है भाई, इसमें कोई अपडेट नहीं, कोई इवेंट नहीं। अगर कोई हैकर रहता है तो कोई बैन नहीं, बग हो गया तो भैया बग फिक्स नहीं होगा, बग को फिक्स नहीं किया जाएगा। मतलब टोटली गेम को डेवलपर ने छोड़ दिया है, आप इसके लिए कुछ भी नहीं कर सकते, गेम मतलब ख़त्म है भाई। और इसका रीज़न भी सेम ही दिया गया जो पिछले गेम के लिए था, यानी कि जो रिक्वायरमेंट थी, जो लोग उन्होंने सोच रखी थी गेम को लेकर, वैसे चीज़ें नहीं हो रही थी और उनको अपडेट वगैरह लाने या फिर गेम को मेंटेन करने में प्रॉब्लम हो रही थी, इसके वजह से उन्होंने गेम को है छोड़ दिया है, गेम को बंद कर दिया है। नेक्स्ट गेम जो लिस्ट में है वो है बैटल फील्ड मोबाइल। ये गेम जो है भाई प्री रजिस्ट्रेशन इसका ऑन हो चुका था प्ले स्टोर के ऊपर। इस गेम का रिसेंटली ही बीटा टेस्ट लॉन्च हुआ था जो कि काफ़ी बढ़िया गेम प्ले थी, मैंने भी पर्सनली इसको ट्राई करी थी। और भैया ये गेम को भी सेम ही कंपनी जो एपिक्स लेजेंड को ऑन करती है, ई ए कंपनी जो है वही सेम इस गेम को भी ऑन करती है। और उन्होंने पोस्ट डालते हुए ये कंफर्म किया है कि जो बैटलफील्ड मोबाइल गेम है जिसकी प्री रजिस्ट्रेशन ऑन हो चुकी थी प्ले स्टोर पे, वो गेम की जो डेवलपमेंट है उसको रोक दिया गया है, यानी कि उस गेम का भैया आगे काम नहीं चल रहा है, उस गेम को बंद किया जा रहा है भाई, वो भी परमानेंटली, यानी कि वो किसी ड्यूरेशन के लिए नहीं है कि भैया दो चार साल के लिए या दो चार महीने के लिए बंद है, बल्कि उन्होंने कहा है कि इसके डेवलपमेंट को यानी कि इसके बनाने के काम को पूरे मतलब हमेशा के लिए बंद कर रहे हैं। इस कंपनी के अंदर क्या चल रहा है वो तो भैया अंदर वाले ही जाने, बट फिलहाल के लिए मैं आप लोग को इतना ही इन्फॉर्मेशन दे सकता था। आप लोग का क्या विचार है इसके बारे में भैया ज़रूर से बताना, और मिलते हैं अगले वीडियो में। बट जाने से पहले भाई अगर यहाँ तक आप वीडियो देख रहे हो तो एक लाइक ज़रूर दे के जाना।